नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके चैनल SSC exam warrior में। दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे हम ट्रेनिंग और BTALION के अंदर क्या डिफरेंस होता है। आप लोगों की ट्रेनिंग शुरू होने वाली है तो कुछ बातों का आप लोगों को समझना होगा। ये मेरी सीरीज़ है SSC GD training से पहले आप लोगों को एक ट्रेनिंग बनाने की, कि आप लोग पहले से ही समझ कर जाएँ सभी फोर्सेस के बारे में, सभी बटालियंस के बारे में, और कमांडेंट कौन होता है आप लोगों का, फिर डिप्टी कमांडेंट कौन होता है, ये सब जानकारी मैं आप लोगों को वीडियो वाइज वीडियो देता रहूँगा। तो उसकी पहली सीरीज़ मैं आप लोगों को शुरू कर रहा हूँ। यहाँ पर शुरू करेंगे हम सबसे पहले ट्रेनिंग और BTALION के अंदर आप लोगों का क्या डिफरेंस होता है। तो देखिए, जो आप लोगों का ट्रेनिंग होता है वह सबसे पहला स्टेप होता है जब आप लोग किसी भी फोर्स को ज्वाइन करते हैं तो सबसे पहले आप लोग को ट्रेनिंग कराई जाती है, जिसमें आप लोगों की इंडोर और आउटडोर दोनों ट्रेनिंग होती है, ड्रिल भी कराई जाती है, वेपन्स के बारे में क्लासेस भी होती हैं और कुछ आप लोगों की पढ़ाई भी होती है इसके अंदर। देखिए, ट्रेनिंग के लिए अगर बात करें तो कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल के लिए अलग ट्रेनिंग सेंटर्स होते हैं और एएसआई और एसआई रैंक के अधिकारियों के लिए अलग से ट्रेनिंग सेंटर होते हैं। वहीं गैजेटेड ऑफिसर्स यानी assistant commandant, deputy commandant, second in command, इनके लिए अलग से ट्रेनिंग सेंटर उपलब्ध कराए जाते हैं और सभी में अलग अलग तरीके की फैसिलिटीज़ होती हैं। अब आप लोग, अ, बहुत सारे जो मेरे सब्सक्राइबर हैं जो जीडी यानी SSC GD में, तो आप लोग कांस्टेबल के लिए अप्लाई किए हुए हैं, तो आप लोग का कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल में जहाँ ट्रेनिंग होती है वहाँ पर आप लोगों की ट्रेनिंग कंडक्ट कराई जाएगी। यहाँ पर जो ट्रेनिंग होगी उसका आप लोग का जो हेड होगा वो उस्ताद होगा, वो आप लोग को सारी इंस्ट्रक्शंस देगा किस तरीके से आप लोग को ट्रेनिंग करानी है, क्या-क्या शेड्यूल रहने वाला है आप लोग का ट्रेनिंग का, वो सब जहाँ भी आप लोग जाएँगे वहाँ पर आप लोग का टाइम टेबल के अकॉर्डिंग होगा। अगर एक टाइम टेबल की बात करें तो आप लोग का एक ट्रेनिंग होती है, सुबह में ड्रिल और वेपन क्लासेस होती हैं, फिर, अ, बारह बीस यानी साढ़े बारह बजे आप लोग का ब्रेक होता है जो ढाई बजे तक होता है, जिसमें आप लोग खाना खा सकते हैं, रेस्ट कर सकते हैं, फ़ोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों की इंडोर क्लासेस कराई जाती हैं और इवनिंग में आप लोगों को रेस्ट दिया जाता है और नाइट में आप लोगों की ड्यूटी लगाई भी जा सकती है, ये डिपेंड करता है आप लोगों के ट्रेनिंग सेंटर पर। अब देखिए, बात करेंगे हम ट्रेनिंग सेंटर, तो मैंने बता दिया कि ट्रेनिंग सेंटर क्या होता है। BTALION, BTALION एक बड़ा टॉपिक होता है क्योंकि BTALION के बारे में आप लोगों को जानना ज़रूरी है, तो ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है, लेकिन मैं आप लोगों को ब्रीफली बताऊंगा इस वीडियो में। तो देखिए, ब-, एक जो BTALION होती है इसके अंदर टोटल सात कंपनियां होती हैं। एक सात कंपनियों को मिलाकर एक BTALION का निर्माण होता है। वहीं जो BTALION होती है उसका जो हेड होता है वो कमांडेंट रैंक का ऑफिसर होता है, यानी कमांडेंट जो है BTALION को हेड करता है, जिसके नीचे सेकंड इन कमांड होता है, उसके बाद डिप्टी कमांडेंट होता है, उसके बाद आप लोग का असिस्टेंट कमांडेंट होता है। डिप्टी कमांडेंट के हाथ में सारी पावर होती हैं, जैसे आप लोग को छुट्टी पर भेजना, आप लोग की ड्यूटी रोस्टर बनाना, ये सब डिप्टी कमांडेंट की निगरानी में किया जाता है।
उसके नीचे असिस्टेंट कमांडेंट होता है जो एक कंपनी का हेड होता है, यानी जो सात कंपनियां होती हैं BTALION के अंदर, उसमें एक कंपनी का जो एक हेड होता है वो असिस्टेंट कमांडेंट होता है। तो एक BTALION के अंदर मिनिमम सात असिस्टेंट कमांडेंट होते हैं। तो इस तरीके से एक BTALION का निर्माण होता है। और जो एक कंपनी होती है उसके अंदर टोटल एक सौ सैंतीस सोल्जर्स होते हैं, यानी एक सौ सैंतीस सोल्जर्स को मिलाकर एक कंपनी का निर्माण होता है। वहीं बात करते हैं इसमें बीओपी के बारे में, यानी बॉर्डर आउट पोस्ट होती है। एक BTALION में आप लोगों की ड्यूटी होगी या फिर आप लोगों की बीओपी में ड्यूटी होगी, यानी बॉर्डर आउट पोस्ट, या फिर आप लोग को ऑफिस वर्क भी दिया जा सकता है। डिपेंड करता है आप लोग काबिलियत के ऊपर। आप लोग जीडी ज्वाइन कर रहे हैं यानी जनरल ड्यूटी रहेगी तो आप लोग किसी में भी ड्यूटी मिल सकती है। बॉर्डर आउट पोस्ट के अंदर जो हेड होता है वो एसआई यानी सब इंस्पेक्टर जो है हेड होता है, जिसके नीचे जीडी यानी जनरल ड्यूटी के कांस्टेबल्स वर्क करते हैं। और अगर बीओपी की बात करें तो इसके बाद आप लोग की एफटीआर आती है, एफएचक्यू आती है और एसएचक्यू आती है। यानी एफटीआर बोले तो फ्रंटियर हेडक्वार्टर होता है और एफएचक्यू होता है फोर्स हेडक्वार्टर और एसएचक्यू आपको लोग का सेक्टर हेडक्वार्टर होता है। अगर फ्रंटियर हेडक्वार्टर की बात करें तो फ्रंटियर हेडक्वार्टर का जो हेड होता है वो आईजी होता है और वहीं अगर सेक्टर हेडक्वार्टर है उसका हेड जो है डीआईजी होता है। लेकिन जो सबसे ऊपर आती है वो आती है फोर्स हेडक्वार्टर, इसका जो हेड होता है वो डीजी होता है। यानी आप लोग का फिर इसके बाद अगर डीजी से नीचे अगर डीजी ड्यूटी पर नहीं होता है तो आप लोग का एडीजी कमांड संभालता है एफएच यानी फोर्स हेड क्वार्टर का क्वार्टर का। अब आगे बात करते हैं तो ये ये आप लोग का पूरा BTALION का मैंने शेड्यूल बता दी कि BTALION किस तरीके से फंक्शन करती है, क्या-क्या पोस्ट होती हैं, किस तरीके से आप लोगों को पोस्ट मिल सकती है। लेकिन एक ट्रेनिंग कंपनी होती है, जो TRAINING CENTRE की एक कंपनी होगी, इसको जो हेड करेगा वो डीआईजी लेवल का करेगा। ये मैं आप लोगों को बताना रह गया था। TRAINING CENTRE की जो कंपनी होती है उसको डीआईजी हेड करता है। उसके नीचे कमांडेंट, सेकेंड एंड कमांडेंट होता है, फिर डिप्टी कमांडेंट, उसके बाद असिस्टेंट कमांडेंट होता है और सबसे ऊपर डीआईजी होता है TRAINING CENTRE को जो कमांड करता है। अगर डीआईजी नहीं होता तो कमांडेंट रैंक के ऑफिसर भी TRAINING CENTRE को कमांड करते हैं। बहुत सारे TRAINING CENTRE ऐसे भी हैं जहां पर कमांडेंट ही जो है हेड करता है TRAINING CENTRE को। तो ये आप लोगों का टोटल हायरार्की हो गई। ये सभी फोर्सेस के अंदर जो भी पैरामिलिट्री फोर्स हैं सबके अंदर यही हायरार्की फॉलो की जाती है। और आप लोगों को किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कर दीजिएगा। आप लोग किसी पे डाउट होता है, किसी क्वेश्चन को पूछना होता है तो आप लोग पुटअप कर सकते हैं मुझे Instagram पर। Instagram का लिंक मैं आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, तो वहाँ से आप लोग मेरे को फॉलो कर लीजिएगा और कोई भी क्वेश्चन होते हैं वहाँ से आप लोग डायरेक्टली पुटअप कर सकते हैं। कोई भी आप लोगों को कोई डाउट होता है SSC GD के रिगार्डिंग या फिर अपनी कैरियर से रिलेटेड। तो चलिए, तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।